Hi everyone, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज के वीडियो में हम क्या सीखेंगे, देखो आज हम करने वाले हैं class 4th का साइंस का पहला chapter relevance of science in everyday life. बहुत सिंपल सा चैप्टर है, बहुत आराम से समझ आएगा। तो चलिए विदाउट डिले जो है अपना वीडियो शुरू करते हैं। We have learn how wonders of science are present all around us. भाई हम जो हैं साइंस के चमत्कार तो अपने आसपास देखते ही हैं। वी हैव लर्न, हमने सीखा है हाउ वंडर्स, कितने सारे चमत्कार होते हैं आप साइंस के जो कि प्रेजेंट हैं ऑल अराउंड अस। हमारे आसपास नज़र घुमाइए, अपने एसी को देखिए, अपने पंखे को देखिए, अपने माइक्रोवेव को देखिए, आपको समझ आएगा कि साइंस से आप पूरी तरह से घिरे हुए हैं। ये सब साइंस की मदद से ही बना है। Science is an integral part of everything around us. हमारे आसपास जो भी चीज़ें हैं साइंस उसका एक अभिन्न अंग है। बिना साइंस के तो कोई भी चीज़ संभव नहीं थी। बाय लर्निंग साइंस, साइंस को समझने के द्वारा वी अंडरस्टैंड, हम समझते हैं द वर्ल्ड अराउंड अस, हम अपने आसपास के संसार को समझ पाते हैं। वी लर्न, हम सीखते हैं टू आस्क क्वेश्चंस, प्रश्न करना, लोगों से सवाल पूछना, and to find the correct answers, और उनके सही आंसर पता लगाना टू दोज क्वेश्चंस। ठीक है, जो सवाल आपके दिमाग में आते हैं उनके करेक्ट आंसर्स हम साइंस की मदद से पता लगाते हैं। टू अंडरस्टैंड साइंस, साइंस को समझने के लिए, एंड इट्स एप्लीकेशन, उसके एप्लीकेशंस को समझने के लिए इट इज़ नेसेसरी, ये ज़रूरी है to use the scientific methods, हम साइंटिफिक मेथड्स को यूज़ करें। Every student of science is a budding young scientist. हर एक स्टूडेंट यानी कि आप भी अब क्या है, एक उभरते हुए साइंटिस्ट ही तो हैं। जैसे एक बड यानी कली होती है और वो धीरे धीरे फूल बन जाती है, इसी तरीके से बच्चों धीरे धीरे तुम साइंस पढ़ते जाओगे, पढ़ते जाओगे और पढ़ने के बाद एक ना एक दिन तुम साइंटिस्ट भी बन सकते हो। And should follow the scientific method to gather new knowledge. और क्या करना चाहिए इसके लिए, हमें साइंटिफिक, साइंटिफिक मेथड्स को यूज़ करना चाहिए जिससे कि हम गैदर यानी कि इकट्ठा कर पाएँ नया जो है वो नॉलेज को, नई नई चीज़ें हम सीख पाएँ। Using the scientific method, scientific methods का यूज़ करना। तो the scientific methods teaches us to acquire knowledge. तो साइंटिफिक मेथड्स क्या करते हैं, हमको सिखाते हैं, हमको टीच करते हैं कि हम किस तरीके से टू एक्वायर मतलब प्राप्त करना, एक तरीके से हम नॉलेज को कैसे गेन करें, कैसे प्राप्त करें, by observing things around us, उन चीज़ों से जो हमारे आसपास हैं उनको ऑब्जर्व कर करके देखो, ध्यान से समझो चीज़ों को। आस्किंग क्वेश्चंस, क्वेश्चंस पूछ के, टेस्टिंग डिफरेंट पॉसिबल आंसर्स, हम टेस्ट करते हैं कि भाई इसका क्या क्या आंसर हो सकता है, and to those questions and finding the correct answer. ठीक है, और उन क्वेश्चंस के हम करेक्ट आंसर्स को इस तरह से प्राप्त कर लेते हैं। मतलब जब हम साइंटिफिक मेथड्स को यूज़ करते हैं ना, तो बच्चों बहुत सारी चीज़ें आपके लिए ऐसी हो जाती हैं कि जिसके काफ़ी सारे सवाल आपके मन में होंगे। ठीक है, किसी भी चीज़ को लेकर सोचो कि आपको सोचना है, दिमाग में आया क्वेश्चन कि भाई ये एसी कैसे बना होगा। ठीक है, तो आप क्या करोगे, आपको अपने दिमाग में जो है अलग अलग क्वेश्चंस आएँगे, फिर लोगों से उनसे पूछोगे, धीरे धीरे आपकी नॉलेज बढ़ेगी, पॉसिबल आंसर्स पता चलेंगे। हम टेस्ट करते हैं, जब बड़े हो जाते हैं तो हम टेस्ट कर करके पॉसिबल आंसर्स निकालते हैं, ठीक है। तो द साइंटिफिक मेथड हमें सिखाता है कि हम किस तरह से नॉलेज को एक्वायर करें, प्राप्त करें, ऑब्जर्व करके चीज़ों को, जो भी हमारे अराउंड होती हैं। क्वेश्चंस पूछना सिखाता है, टेस्ट करना सिखाता है, डिफरेंट पॉसिबल आंसर्स क्या क्या हो सकते हैं उन क्वेश्चंस के, और फाइंड आउट करना सिखाता है उनके करेक्ट आंसर्स को। The scientific methods involve learning by doing. देखो, किसी भी चीज़ का साइंटिफिक मेथड का मतलब होता है कि आप कर कर के सीखिए, है ना। आप एक्सपेरिमेंट्स कीजिए, इसीलिए साइंस में एक्सपेरिमेंट्स बहुत होते हैं। आप एक्सपेरिमेंट्स कीजिए और उनसे सीखिए, एंड फाइंडिंग आउट, और पता लगाइए। The important steps in the scientific methods are to make observation. आप ऑब्जर्वेशंस बनाइए, ऑब्जर्व कीजिए चीज़ों को कि आपने ये ऑब्जर्व किया उसका ये आउटकम आया, ये ऑब्जर्व किया आपने इसका ये रिजल्ट आया, ठीक है। और to collect and record data, और आप रिकॉर्ड कीजिए, कलेक्ट कीजिए डाटा को भी। मतलब पहले डाटा कलेक्ट किया जाएगा, फिर उसको रिकॉर्ड किया जाएगा। मेकिंग ऑब्जर्वेशंस, ऑब्जर्वेशंस बनाने का मतलब क्या होता है? The first step of the scientific method is observation. सबसे पहले तो हमें ऑब्जर्व करना पड़ता है, किसी भी चीज़ को ध्यान से देखना और उसे समझना पड़ता है कि इस तरीके से हो रहा है, इस तरीके से हो रहा है। जैसे सूरज सुबह के टाइम हमें दिखाई देता है, शाम के टाइम नहीं दिखाई देता है, फिर सुबह को दिखाई देता है, फिर रात को ढल जाता है, फिर सुबह दिखता है, कि ऑब्जर्व ही तो किया गया होगा। फिर हमने कह दिया कि sunrise is in the east, early in the morning, ये सारी बातें ऑब्जर्व करके ही तो लोगों को समझ आई होंगी। We observe things around things throughout our life, हम चीज़ों को ना पूरी ज़िंदगी जो है वो ऑब्जर्व करते रहते हैं। When we enter a classroom, जब हम क्लासरूम में एंटर होते हैं, वी सी, हम देखते हैं which of our friends have come to class, कौन से दोस्त हैं हमारे जो क्लास में आए हैं, and where they are sitting, वो कहाँ बैठे हैं। If a friend brings a new pencil और इरेजर टू क्लास, क्या हमारा आज कोई दोस्त जो है वो नया पेंसिल लाया है, क्या हमारा दोस्त कोई नई इरेजर आया है, ये हम देख देख के ही ऑब्जर्व करते रहते हैं और चीज़ें समझते रहते हैं। वी ऑब्जर्व दैट टू, मतलब ये छोटी छोटी चीज़ें तक भी हम ऑब्जर्व करते हैं। We are constantly observing things around us, हम लगातार अपने आसपास की चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे हैं। Collecting and recording data, by observing things we note certain facts, हम चीज़ों को ऑब्जर्व कर करके कुछ जो हैं सर्टेन फैक्ट्स जो हैं उनको हम नोट डाउन करते हैं। A collection of fact is called data. अब डाटा क्या होता है, क्वेश्चन आ सकता है, तो कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स जो हैं वो हमारे डाटा कहलाते हैं। Data has to be noted down, data को लिख लिया जाता है और रिकॉर्ड किया जाता है करेक्टली, मतलब उसका पूरा रिकॉर्ड बनाया जाता है। ऐसे तुम छोटा सा डाटा समझ लो कि तुम्हारे स्कूल में अगर कोई एक डाटा कलेक्ट करना हो कि कितने बच्चे जो हैं पढ़ने में एवरेज हैं, कितने बच्चे बहुत होशियार हैं और कितने बच्चे बिलो एवरेज हैं, तो ये आपने क्या किया, ऑब्जर्व किया पहले बच्चों को, फिर उसके बाद आपने उनको लिखा, डाटा बनाया उनका, ठीक है। उसके बाद कहना क्या चेक करना आपने उसको रिकॉर्ड करके रख लिया। So let us see an example on how data is collected and recorded. तो आप देखो एक आपको तरीका बताएँगे। The student of class four were given The option of choosing their most favourite chocolate. तो कक्षा चार के बच्चों से कहा गया कि भैया आप लोग बताओ आपको फेवरेट चॉकलेट कौन सा है। सबने अलग अलग आंसर दिए होंगे डेफिनेटली, और कुछ बच्चों ने डेयरी मिल्क कह दिया होगा, कुछ ने फाइव स्टार कह दिया होगा या कोई और चॉकलेट, राइट। तो इस तरीके से क्या हुआ, आपने ऑब्जर्व किया कि भाई किसने क्या कहा, फिर आपने उसको लिखा, है ना, इस तरीके से आपने उसके रिकॉर्ड करके उसका डाटा, मतलब एक तरीके से डाटे का रिकॉर्ड बना लिया। They were given three options to choose, उनको एक्स वाई जेड तीन चॉकलेट्स के नाम दिए गए थे। Each student was asked to choose the chocolate they like the best. तो the data collected from the students were recorded in the table. इस तरह से टेबल बना के रिकॉर्ड किया गया। एक्स चॉकलेट कौन कितने बच्चे पसंद करते हैं, दस। वाई चॉकलेट कितने पसंद करते हैं, नौ। जेड चॉकलेट कौन पसंद करते हैं, इक्कीस बच्चे पसंद करते हैं। Instead of writing the name each and every student who liked a particular chocolate, one standing line was given for each student. एक लाइन, एक बच्चा एक लाइन से, दो बच्चे दो लाइन से, तीन बच्चे, चार बच्चे, फिर पांचवा बच्चा, छः सात आठ नौ, फिर दस, इस तरह से बनता है ये, ठीक है। तो standing line was drawn for each student. After four standing line, if a fifth student like the same chocolate, a standing line was drawn across the four standing lines, ठीक है, उसको ऐसे काट दिया जाता है। This made it easier to count and total number of students. इससे काफ़ी आसान हो जाता है काउंट करना भी और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स भी आपको आराम से पता चल जाते हैं। Who like the particular chocolate, जो पर्टिकुलर चॉकलेट को पसंद करते हैं। The total number of students in the class were forty, चालीस बच्चे हैं टोटल बच्चे। Observing, collect, recording followed by analyse and conclusion of data are important steps हैं इन साइंटिफिक मेथड। साइंटिफिक मेथड्स में भाई ऑब्जर्व करना, कलेक्ट करना, रिकॉर्ड करना, फिर उसको एनालाइज करना, है ना, यही जो है ये सब इंपॉर्टेंट जो है इसके बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं। They help us to find answers to our questions और प्रॉब्लम्स। ये हमारी मदद करते हैं क्वेश्चन और आंसर्स का, मतलब एक तरीके से क्वेश्चंस के आंसर बताने में, हमारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में, ठीक है। तो बस that's all in this chapter. ये तो बहुत छोटा सा चैप्टर था। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.